दोस्तों अगर आप Jio का सिम यूज़ करते हो, आपका Jio का सिम Lost हो गया है, कहीं पर खो गया है, आपका मोबाइल खो गया है, तो किस तरह से आप घर बैठे आपका Jio का सिम ब्लॉक कर सकते हो इमीडिएटली, ये मैं आपको ये वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। दोस्तों एक टाइम था जब भी हमारा सिम कार्ड वगैरह खो जाता था तो इसको ब्लॉक करने के लिए आपको कस्टमर केयर को फ़ोन करना पड़ता था। इसके बाद आपको काफ़ी सारी डिटेल देने के बाद जाकर आपका कार्ड टेम्पररी ब्लॉक होता था। तो आज के टाइम के अंदर दोस्तों ये जितनी भी जो सर्विसेज है वो ऑनलाइन हो गई है। आप अपने घर बैठे विद इन ए मिनट आपका सिम कार्ड टेम्पररी ब्लॉक कर सकते हो। इसके बाद जब भी आपको इसको रीएक्टिवेट करना है इसको आप कर सकते हो। तो सिंपल आप Jio का जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसके अंदर जाकर इसको ब्लॉक कर सकते हो। इसका जो वेबसाइट इसका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसको विजिट करने के बाद देखिए Lost सिम लॉगिन, वहाँ पर आपको जो Lost हो गया है वो नंबर लिखना है। इसके बाद प्रोसेस के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सिलेक्ट कैटेगरी के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन के लिए आपको मेथड चूज करना है, date of birth, register email address, alternate mobile number और लिंक मोबाइल नंबर। तो यहाँ पर हम डेट ऑफ बर्थ चूज करेंगे। अगर आपको रजिस्टर जो आपका मोबाइल नंबर अगर याद नहीं तो आप यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ भी यूज़ कर सकते हो। डेट ऑफ बर्थ लिखने के बाद आपको सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको Jio सामने से बताएगा कि आपके नंबर के अंदर कौन सा आपने ईमेल एड्रेस ऐड किया है, कौन सा आपका अल्टरनेट मोबाइल नंबर है, इसके लास्ट फर्स्ट डिजिट आपको बताएंगे। इसके बाद लिंक मोबाइल नंबर भी आपको बताएगा। तो आपको जो भी आपके पास अभी अवेलेबल है इमीडिएटली इसको आप यूज़ कर लीजिए। मेरे पास यहाँ पर ईमेल एड्रेस ओपन है मेरे सामने, तो यहाँ पर मैं ईमेल एड्रेस का यूज़ करके जनरेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करूँगा। इसके बाद आपके ईमेल के ऊपर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर लिख देना है। ओटीपी लिखने के बाद आपको सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों आप देखिए, आपको सबसे पहले Jio पूछता है कि आप क्यों आपका सिम कार्ड इसको सस्पेंड करना चाहते हो, इसका रीज़न आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा। तो रीज़न के अंदर दोस्तों यहाँ पर हम सिलेक्ट रीज़न के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखा था कि एक ही ऑप्शन है सिम डिवाइस Lost, तो हमारा सिम कार्ड Lost हो गया है, तो यहाँ पर इसको हम सिलेक्ट कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपको सिंपल यहाँ पर सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ये बोल रहा है कि 15 मिनट के बाद आपका सिम कार्ड ऑटोमेटिकली ब्लॉक हो जाएगा। तो यहाँ पर हम यस के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको देखा जाएगा हमारा SIM card temporary successfully suspend हो चुका है। आपको रेफरेंस नंबर भी यहाँ पर दिखाई देगा। इसके बाद आपका रिक्वेस्ट अभी यहाँ पर प्रोसेस में है, ये 15 मिनट के बाद ऑटोमेटिकली आपका सिम कार्ड ब्लॉक हो जाएगा। आप इसके अंदर एसएमएस नहीं आएंगे, इसके बाद कॉल वगैरह कुछ नहीं आएगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक पीयू के नंबर दिखाई देगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक पीयू का नंबर मिलेगा। ये पीयू का नंबर का आपको यूज़ करना है आपका जो सिम कार्ड है इसको आपको फिर से रीएक्टिवेट करने के लिए।
आप अपने सिम कार्ड को कहीं पर से भी रीएक्टिवेट कर सकते हैं। आप नियर बाय जो Jio के स्टोर में जाएँ, वहाँ पर आप इसको बताएं सिम कार्ड Lost हो गया है, मेरे पास ये पीओ की कोड है, तो वो लोग आपको यहाँ पर इमीडिएटली आपका सिम कार्ड एक्टिवेट करके दे देंगे। आपको आधार कार्ड, आपका पासपोर्ट फ़ोटो वगैरह लेकर जाना होगा। इसके बाद मान लीजिए आपका सिम कार्ड आपके घर पर ही आपको कहीं पर से वापस मिल गया है, तो आपकी ईमेल के ऊपर आपको एक ईमेल आएगा, वहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा। ये लिंक का यूज़ करके आप अपने सिम कार्ड को फिर से घर बैठे ही ऑनलाइन एक्टिवेट कर पाएंगे। ये प्रोसेस आपको 16 डे के अंदर करना होता है। अगर 16 डे से मेरे ख्याल से ज़्यादा टाइम जाएगा तो आपका सिम कार्ड कम्प्लीटली टर्म जो परमानेंटली ब्लॉक हो जाएगा, ये वापस फिर से एक्टिव नहीं हो पाएगा। तो ये पूरा प्रोसेस है, आपके घर पे बैठ कर ही आप अपने Jio सिम को ब्लॉक कर सकते हो।